दोस्तो अगर हमारी वीडियो पसंद आती हैं तो लाइक कीजिएगा ताकि हमको पता चल सके और इस रेड़ वाले सब्सक्राइब के बटन को दबा दीजिएगा ताकि आप सब्सक्राइब हो जाएं और बैल आइकन आएगी उसे भी दबा देना हेलो फ्रेंड्स कैसे हैं आप सब लोग दोस्तो हैं विशाल आप सब का च्वागत करता हूँ आपी के चैनल में उमीद है आप लोग को वीडियो पसंद आ रहे होंगी पसंद आ रही हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और पैल आइकन को दबाना ना बूलें ताक आज की वीडियो को आपको देखना एंड तक जरा सा भी स्किप नहीं करना है ओके दोस्तो तो दोस्तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं क्या है आज की वीडियो में आपको हम बता देते हैं उससे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा बेल आइकन को दबा देना और वीडियो को like नहीं किया तो like भीग कर देना और ध्यान लखिएगा दोस्तो वीडियो पसंद आती है तो comment करके ज़रूर बताइएगा चलिए दोस्तो सबसे पहले playstore पर आज की app को easily डूण लेते हैं दोस्तो दोस्तों सबसे पहले आज की आपको डूढने के लिए playstore पर जाना होगा और आपको search करना होगा तो यहां पर easily आपको देखने को मिल जागी आपको search करना ifttt करके search कर लेना है आपको तो यह application आपको देखने को मिल जागी बहुत अच्छी application है, इसे आपको क्या करना है, इसे आपको open कर लेना है, यह आपको permission मागेगा आपसे और आपको permission दे देनी है, अब दोस्तो इस application का काम क्या है मैं आपको बता जेता हूँ, दोस्तो पहली बात तो बहुत amazing है यह application, यहाँ पर जाके आप पता है बहुत सारे trigger create कर सकते हैं, कैसे trigger क्या है मैं आपको बताएता हूँ, दोस्तो जैसे कि suppose आपके पास किसी की call आती है, और आप वो call नहीं उठा पाते हैं, हो सकता है आप busy हो या फिर किसी और काम में व्यास्त हो, जो भी हो, ओके दोस्तो तो यह क्या करेगा, यहाँ पर आप आप कुछ trigger ऐसे create कर सकते हैं, और हो सकता है, maybe आपके पास जो call आने वाली हो, वो बहुत important हो, और आप उठानी ही पाएं हो, हो सकता है आपकी girlfriend की हो, हो सकता है आपके boyfriend की हो, किसी की भी हो, तो यह trigger ऐसे create करेगा, जो आपको ऐसी situation से बचा सकती है, आप यहाँ पर क्या कर सकते हैं, create कर सकते हैं, triggers, जैसे कि दोस्तों देख सकते हैं, यहाँ पर लिखा है, if this, then that, जैसा कि इसकी full form है, if this, then that, ओके दोस्तों, यहाँ पर add करना होता है, आपको if this, if this में आप जैसे ही जाहेंगे, यहाँ पर आपको बहुत सारी चीज़ देखने को मिलेंगी, जैसे कि Instagram, Instagram पर अग अगर दोस्तों, यहाँ पर जैसे कि लिखा हुआ है, disconnect from any by-fi network, यानि कि अगर आप किसी by-fi network से disconnect होगे हैं, तो आपको तुरण्ट notification आ जाएगा, लेकिन किस तरीकर notification आएगा, वो आपको then that में जाके add करना होगा, यहाँ पर जैसे ही आएंगे, यहाँ पर आपको चीज़ from the IFTTT app, तो जैसे ही मैं यहाँ से create करूँगा, मुझे notification आ जाएगी, उससे related, ओके दोस्तों, अब दोस्तों, जैसे कि title है, यहाँ पर link URL वगएरा, image URL वगएरा आप डाल के इसे use कर सकते हैं, तो काफी lengthy, काफी vast application है यह, इसे आप use करके देखिएगा, मजा आएगा, ओके back आजाते हैं, इसके अलावा देख सकते हैं, यहाँ पर जाके आप और भी बहुत सारी चीज़ें create कर सकते हैं, ओके दोस्तों, यहाँ पर और दिखा देता हूँ, मैं आपको और कौन-कौन से यहाँ पर trigger आपको देखने को मिलेंगे, जैसे कि Instagram, लेकिन ध्यान रखिएगा दोस्तों, Instagram, Telegram, WhatsApp, इन सब के लिए अगर आपको create करना है, तो इनको लिए आपको देनी होगी permission, permission आप दे पाएंगे, तभी आप यहाँ से उस चीज़ को use कर पाएंगे, ओके दोस्तों, तो यहाँ पर जाके आप location इनको use कर सकते हैं, जैसे कि location का अगर हम देखे हैं, तो location के लिए trigger create करना है, यहाँ पर जैसा कि लिखा हुगा, you enter or exit an area, तो यहाँ पर आप क्या कर सकते हैं, आप किसी भी area में enter करते हैं, जैसे कि मैंने ये area डाल लखा है, एक specific, यहाँ पर मैं enter ये exit डालूँगा, तो मुझे notification, जो भी मैंने डाल लखा हुगा, उस related trigger मुझे मिल जाएगा, जैसे कि मैं यहाँ पर जौंगा, then that पर जाके create कर सकता हूँ, ओके दोस्तों, then that पर जाके create कर सकता हूँ, क्या होना चाहिए, मुझे notification मिलना चाहिए, या फ़िटर पर जाके मैं कर सकता हूँ, जो भी लेकिन, twitter पर जाके post हो जाना चाहिए, tweet, जैसे ही मैं इस location पोस्टर ट्विड इमेज तो ये भी मैं सेट कर सकता हूं कि इस लोकेशन पे जाते ही मेरे ये ट्विटर पे जाके एक पोस्ट हो जाना चाहिए तो ये सारी चीजे मैं मैं मैंनेज कर सकता हूं तो काफी cool है यह application यूज़ करके जरूर देखिएगा मज़ा आएगा अगर आप इस application को यूज़ करेंगे तो यूज़ कीजिएगा बहुत अच्छी application है यह आपको हर तरीकी situation से और बहुत तरीकी के trigger create करके आपको एक अच्छा सा एक atmosphere प्रोवाइड कराता है तो उमीद है समझ में आए होगा इस application को आप किस तरीके से यूज़ कर सकते हैं इनके से वीडियो पसंद आए हो तो लाइक कीजिएगा चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल आइकन को तबाना ना भूलें दोस्तो बहुत जल मिलेंगे हम आपको next वीडियो में ऐसे ही